इसका मतलब है परोमता ने फिर से अपनी पाकी नहीं की ये लड़की हमेशा देर करवाती प्रिती भावी गाड़ी तयार ठीक है मदन तुम ये सारी बैक्स अंदर रख लो पुछ करके आते हैं हम निकल जाले है आई होप सलोचना दीदी तयार हो गई हो कुछ मदन नहीं बस तो परोमता जी फाइनली आपकी पाकिंग हो ही गई है क्या करू दीदी बावी ये सही कह रही है वो तो क्या नहीं कि मैंने इसकी मदद करती वरना कल सुबा तक इसकी पाकिंग नहीं होती बस बस इतना क्रेडिट लेनी की जरुरत नहीं है ये मत भूलो इस बार हुमने जाने का प्लान मैंने बनाया क्यों दीदी? हाँ ये बात तो सच है प्रिती जरह सुनना अमा जी आपको बुला रही है हाँ चला सब इंतिसाम हो गया ना? बिल्कुल मदन ने जगा भी देख लिए क्यों मदन? काम को अंजाम देने के लिए जगा ठीक है ना? जी हाँ, चारो तरफ जंगल ही जंगल है इंसान का तो वहाँ नामो निसान भी नहीं है और वो डाक बंगला बरसों से सुना पड़ा हुआ है हमें बिल्कुल ऐसी जगा चाहिए थी ये अंग्रेजों के जमाने का डाक बंगला है वहाँ लोग आसपास बठकते तक नहीं है और अफवाएं हैं कि वहाँ आत्माएं वास करती है तो चलो क्यों नहीं हम उनफ़ाओं को सत्साबित करते वहाँ परोमीता वहाँ सफेड ड्रेस और गुंगरू तुमने तो आत्मा बनने का पूरा इंतजाम कर लिया अच्छा मदन तुम्हारे उस आदमी हरिया से बात हो गई है ना हाँ भाईया मेरी सारी बाते हो गई है वो उसी इलाके का है मैंने उसे एडवांस भी दे दिया है शाबाश मदन अब सारा पाप करेंगे हम और इलजाम आयका उसात्मा पर जो कि है ही नहीं अब जल्दी से सारा प्लाइन मुझे वापस बताओ हमारी गाड़ी ठीक टाक पंगला के सामने जाकर खराब हो जाएगी कितनी जोर की बारिश हो रही है खार 25 का मंदन करिके करेंगे सार प्ली का ग्रिम मैं जरा देख यह मैं देखना चाहिए क्या हो मदन लगता है भाईया गाड़ी में कुछ खरावी हो गई है कि अब इत्य सुनसान रोड पे इस वक्त पकेनिक भी कह मिलेगा नहीं भाईया यहां पे एक डाक पंगला है अच्छा होगा कि हम लोग चल के बात करते हैं कहीं रहने का वेवस्था हो जाए कोई है अरे भाई कोई है कोई है कोई है हलो कि अच्छा है कि वह हमारी गाड़ी खराब हो गई है और आसपास के होटल भी ने रहने के लिए क्या हम आज की रात इस डाग मंगले में काट सकते हैं भाईया इसे कुछ पैसे दो सिर्फ एक रात की बात है सुबा होता ही हम निकल जाएंगे ठीक है पर पर क्या आप लोगों की सुरक्षा की जिमेदारी मैं नहीं ले सकता सुरक्षा क्या क्या यह आसपस कोई डखवाख हुए नहीं यह डख खाना काफी समय से बंद पड़ा हुआ है और जो सुरक्षा का बिड़ा हम लोग खुद उठा लेंगे ठीक है वह कुछ चाहे नाश्टे के इंतजाम हो सकता यहां कुछ नहीं मिल सकता पर हां इस जंगल के पीछे एक बाजार है आप लोगों की किस्मत अच्छी हुई तो वहां कोई दुकार खुली हुई मिल जाएगी ठीक है मैं कुछ न कुछ बजार से लेकर आता हूँ तो मैं भी चलता हूं तुम्हारे साथ इसकी कोई ज़रुत नहीं है बहिए अच्छा सुनो कुछ पैसे तो ले दे जाओ एक बनादभाई आप अजय सुनो और वो सामान भी लेकर आए जी भें ओके हैं चुनो रागव हम गाड़ी से सामान ले आते हैं हाँ हाँ गुंगरू की आप हाँ हाँ इस जंगल में नहींने हाएए़िक कंदूक कंदूक हाए? हाए, हाए किस आई हाए? zor पनलतं क प्ल Ben वada मुच्छ मुच्छ लाक करें। झाल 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 कोई खुरसी ऐसे हिल क्यों रही है? हवा से हिल क्या होगा पीती नहीं पुशकार ये तो ऐसे हिल रही है जैसे इस पर कोई बैठा हो हाँ शायद इस पर कोई ऐसा आद में बैठा है जो हो शायद हम लोग को दिखाए नहीं तेरा प्रीज रागा ऐसी बाते मत करो मुझे बहुत डर लगता है एक तो यहाँ पर लाइट्स भी नहीं है आप ऐसा ऐसा वे लाइट्स कब तक आजाएगी प्रीज अभीए आप अभीएण तक आजाएगी नहीं है आप प्रीज है आप अभीएण प्रीज प्राइब करोगोगे आप इस पर लाइड़ नहीं है कर दो कि आजा हुआता जाह आल चार। कर दो आल पना डर्ञार। कर दो दोका है व्ड़श्टा का अवाल कर दो पर दोल ढमेंगे जान आल कर दोल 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 किया रहे बंगला कम से कम सौसाल पुराना तो होगा ना आलत देखकर तो यह लगता है यहां पर तो सारी कम्रे खोले हैं सिर्फ यह कम्रा बंद क्यों है क्योंकि इस कम्रे में मेरी मालकी का सामान पड़ा हुआ है आखे ऐसा है क्या इस कम्रे में यह जानने की ना तो तुम्हे जरूरत है और ना ही कभी जानने की कोशिश करना अँ़ झाल! वाल झाल ते dzi Thailand से सीचितु और खुबूए्अ को जाूद हुआती हैुआतache के लुबूए ऑाहा हुआते हैं अजसी एक कालद नह बंग 52 तर भुबुंड साइं करें तो करें दे 150 दाल कि पुछ मैं करें दो आयआ हैं येसाल आई करें देक bezpie मैं स्वें करें दो दॉब तेदा करें दो से रचम फैंट कि दो देखição मैं सकता दो फटार मैं क्रें दिएसे हुअны इस भ्रेशना करें आरव को अपना है कि आ़ alcohol हम घत कर रसका उल आीज मारेय का कि कि अ कि आत Zhu सनक कि आतर खरी संहान यहां पर तो कोई नहीं है लगता है वाके में ही मेरे कान बज रहे थे लेकिन गुंगरू की आवास तो कितनी साफ सुनाई दे रही थी है मुझे तो बहुत जोरों की बूख लगी है मेरे पेट में तो चुहिक कबड़ी कहल रहे हैं यहां पर कोई स्टोफ इस इस मदन की तुम्हें खटिया खड़ी कर दूँगा उसकी वज़े से हमारा पुरा प्लान डिले हो गया और तुम्हारा वो वो गुंगरू पहन कर चलना भी बेकार गया कि मेरा गुंगरू पहन चलना हाक कल रात तुम्हारा वो गुंगरू पहन कर चलना सुनकर तो मेरे पसी ने छुड़ गये थे ऐसा लगा था कि सच मूझ के आत्मा तो नहीं आ गई रागव घर रात मैंने कोई कुणी नहीं मैंने ते क्या ये तुम क्या कह रही हो इन फैक मैं इतनी ठक गई थी कल लेटते सो गई तुम सच कह रही हो हाँ अगर तुम सो गई थी तो कल यहां गुंगुरू पहन कर कौन गुम रहा था राखव सच में यहां कोई आत्मा तो नहीं है ना नहीं वो शायद मेरा वहम होगा मैं मैं काम करता हूं मदन को ढूंड़ के आता हूं ठीक है जल्दी आना यह यह मदन कह रहे गया उसकी वज़े से सारा प्लान प्लान गुंगुरू के आवाज परोमिता यहां केसे मेरा वहम होगा लुप्ष लुप्षर स्वाद करता हुआ़ू यहांगें दोग झाहें जल दोग टे दोग टे, ज जढ दाए हो जो झालें से लिव हैं जोग तो तो कि लिव शायो है, जो पिसलिए चलिए दोटा हैं जोग वित कृवितली को जड़ से लिव दुदा जदिए *** झाल झाल मदन मदन कोने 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 वाह को चड़े बुझे कर दो John कर दो छो बजय झोब जय यह दर्वाजा अपने आप किसे बंद हो गया कौन है कौन है यहां पर सुलोचना दीदी सुलोचना दीदी मैं यहां बंद हो गई हूँ यह तो वही गुंग्रों की आवाजे हैं कौन है कुई है यहां पर कौन है क्या हुआ वो स्टोब जल नहीं रहा है क्या कोई बात नहीं चलो हम कुछ और इंतिजाम करते हैं चलो क्या है बारे गलब सेलों मुझे तो बहुत फिक्र हो रही है मदन तो पहले से ही गायब था और अब ये रागव अभी तक लॉट कर नहीं आया उसका फून भी अन्रीजिबल आ रहा है यहां पे नेटवर्क का बहुत प्रॉब्लम है नहीं शायद मकैने के तलाश में इदर उदर बटक रहा होगा मैं उसे देख कर आता हूँ पुशकर तुम मत जाओ ये ठीक कह रही है इस जंगली इलाके में रात मौत बन के आती है सुभा डून लेना क्या हमें अब इस बंगले में एक रात और रुकना पड़ेगा नहीं आप लोग अराम कीजिए मैं आसपास पता करके आता हूँ पुशकर रहने दो ना पुशकर बहुत रात हो चुकी है कल सुबह देख लेंगे मुझे जाने दो प्रीती वैसे भी चिंतावे मुझे पूरी रात नीन नहीं आएगी पुशकर प्लीज मैं प्लीज थोड़ी दिर में आता हूँ प्लीज मरेगा ये भी मरेगा सुनिए कौन नडगे है सुनिए पुशकर अरो में तब तूम क्या हुआ तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो नहीं वो वो मैंने अभी अभी किसी को यहां सफेड ड्रस में देखा तुमने किसी आत्मा को देखा? ये मजाग का वक्त नहीं है परो मिता मैं सच कह रहा हूँ मैंने अभी भी किसी को देखा यहां पर अच्छा बाबा सॉरी अभी तो नहीं है ना अभी सिर्फ मैं और तुम मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ परो मिता लेकिन तुम इस सुबक्त यहां क्या कर रही हूँ मैंने तुमें डाक बंगले से निकलते हुए देखा तो मैंने सुचा मैं भी परो मिता कुछ ही दिनों की तुबात है अगर किसी को अभी शक हो गया तो सब खराब हो जाएगा तुम जाओ मैं हरिया से मिलकर आता हूँ अपडेट्स सब्सक्राइब तू आर चैनल क्लिक देशो लिंक्स और एंजोई वचिंग वचिंग देविडियो क्लिक देशो अभी यगा अजय वचिंग देशो वचिंग वचिंग देशोचिंग परो मिलकर आता हूँ वचिंग परो मिलकर आता है